हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आप में से बहुत सारे लोग ऑप्शंस में ट्रेडिंग जरूर करते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि कितने लोग ऑप्शंस में ट्रेडिंग करके एक रेगुलर इनकम या फिर बोल सकते हैं कि सेकेंड इनकम जनरेट कर पाते हैं। मैं दावे के साथ बोलना चाहूँगा कि आप में से बहुत कम लोग ऐसा कर पाते होंगे कि ऑप्शंस ट्रेडिंग करके एक रेगुलर इनकम जनरेट कर पाते होंगे। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करके एक रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं, एक साइड इनकम, एक सेकेंड इनकम आप यहां पे जनरेट कर सकते हैं। कैसे, वो मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने जा रहा हूं। तो इस वीडियो में जो हम ऑप्शंस ट्रेडिंग के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो हमारा है option selling strategy, यानी यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप option selling के जरिए एक रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं। बहुत सारे लोग option selling का नाम सुनते ही सोचते हैं कि यहाँ पे आपको मार्जिन ज़्यादा पे करना पड़ेगा और प्रॉफिट बहुत कम होगा। प्रॉफिट कम होता है लेकिन इतना भी कम नहीं होता है। अगर आप यहाँ पे इसको एनुअली बेसिस पे देखें तो यहाँ पे आपको एक अच्छा खासा कैपिटल जनरेट होता हुआ दिखेगा अगर आप एनुअल बेसिस पे बात करें तो। इसलिए यहाँ पे हम छोटा-छोटा प्रॉफिट लेकिन सिक्योर प्रॉफिट के पीछे जाएंगे और वो प्रॉफिट हमें धीरे-धीरे सारा ऐड होके एक अच्छा खासा कैपिटल हमें जनरेट करके देगा और वो हमारा एक फिक्स्ड इनकम हो जाएगा, एक रेगुलर इनकम हो जाएगा, एक सेकेंड इनकम और एक साइड इनकम हमारे लिए जनरेट हो जाएगा, जिसका इस्तेमाल हम डिफरेंट पर्पसेस के लिए कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम सीखते हैं और देखते हैं कैसे हम option selling के जरिए एक सेकेंड रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम option selling strategy के ऊपर बात करेंगे जो कि आपको एक रेगुलर इनकम जनरेट करके देगा, लेकिन उससे पहले इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट है उसके ऊपर हम बात करना चाहेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज हम इस वीडियो में क्या बात करेंगे कि कैसे आप option selling के जरिए अपना रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं, यानी earn regular income from option selling कैसे कर सकते हैं, इसके ऊपर कुछ पॉइंट है, उस पॉइंट के ऊपर सबसे पहले यहाँ पे हम बात करना चाहेंगे। तो उसके ऊपर जो पॉइंट आपको ध्यान देना, सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना, सबसे पहले यहाँ पे आपको मार्केट के डायरेक्शन को फाइंड करना है। और बहुत सारे लोग यहाँ पे सोचते हैं कि मार्केट का डायरेक्शन दो ही होता है, अपसाइड होता है या फिर डाउन साइड होता है। नहीं, ऐसा नहीं है, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया, मार्केट का डायरेक्शन आपका एक अपसाइड होता है, दूसरा होता है आपका डाउन साइड और तीसरा होता है एक रेंज बाउंड मार्केट। और अगर हम बात करें तो मैक्सिमम आपका कैसा मार्केट रहता है, मैक्सिमम आपका रेंज बाउंड मार्केट ही रहता है। अगर आप बात करें तो लगभग आपका 50% जो मार्केट मूवमेंट दिखाता वो लगभग आपका रेंज बाउंड मूवमेंट ही दिखाता और मार्केट का 50% में मार्केट आपका अपसाइड और डाउन साइड ये वाला दोनों मूव आपको दिखाता हुआ दिख जाएगा। तो इन सब के बेसिस पे हमें कैसे अपना option selling strategy फॉर्म करना वो मैं आगे आपको चार्ट पे ले जाकर बताऊंगा। लेकिन यहाँ पे दूसरा पॉइंट जो आपको फोकस करना वो क्या करना है, मार्केट के डायरेक्शन को हमने फाइंड कर लिया, ठीक है। कैसे फाइंड करेंगे वो मैं आपको चार्ट पे एक्सप्लेन कर दूंगा।
उसके बाद दूसरा पॉइंट है कि हमें मार्केट के वॉलेटिलिटी को चेक करना, यानी इंडिया वीआईएक्स को चेक करना है। और वॉलेटिलिटी यानी इंडिया वीआईएक्स के ऊपर हमने ऑलरेडी सेपरेट वीडियो बना रखा है, जहां पे हमने इसके ऊपर डिटेल से बात कर रखा है कि आपको कब इसके बेसिस पे ऑप्शंस बाइंग करना, कब option selling करना। यहाँ पे मैं आपको छोटा सा एक ओवरव्यू देना चाहूँगा, ओवरव्यू दे देता हूँ जिससे आपको एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको एक टेबल दिख रहा होगा इंडिया वीआईएक्स का, यानी वॉलेटिलिटी इंडेक्स का यहाँ पे आपको टेबल दिख रहा होगा, देख सकते हैं। जब विक्स आपका 9 से 13 के बीच में रहे तो यहाँ पे इसको हम कंसीडर करते हैं लो विक्स, यानी यहाँ पे विक्स काफ़ी कम रहता है। ऐसे में जो ऑप्शंस का स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम रहता है वो वहाँ पे बहुत कम रहता है। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, ऐसे में यहाँ पे हम सेलिंग करना ज़्यादा प्रेफर नहीं करते हैं, ऐसे में यहाँ पे हम बाइंग करना प्रेफर करते हैं, क्योंकि ऑप्शंस का प्रीमियम काफ़ी सस्ते दाम पे अवेलेबल रहता है, वो ऑलरेडी चीप प्राइस पे अवेलेबल है, तो उसको हम सेल करना प्रेफर नहीं करते हैं। जब आपका विक्स मिड रेंज में रहे 14 टू 17 रहे तो यहाँ पे भी हम ऑप्शंस बाइंग करना प्रेफर करते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी ऑप्शंस प्रीमियम हमें एक फेयर वैल्यू पे मिलता है, ज़्यादा वहाँ पे टाइम वैल्यू नहीं रहता, आपका इंट्रिंसिक वैल्यू अच्छा खासा यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। उसके बाद जब आपका हाई विक्स रहता है 17 टू 25, तो यहाँ पे हम option selling करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं और कुछ कंडीशन में यहाँ पे हम ऑप्शंस बाइंग भी कर सकते हैं। वॉलेटिलिटी रहता है तो इंट्राडे बेसिस पे अगर हम बाइंग करते हैं, मार्केट में मूव देखने को मिलता है, तो हम बाइंग के जरिए भी प्रॉफिट बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम कई जगहों पे बाइंग भी करते हैं, लेकिन यहाँ पे जो हमारा परफेक्ट स्ट्रेटजी सेटअप रहेगा वो option selling रहेगा। उसके बाद जब विक्स आपका बहुत ज़्यादा हाई हो जाए, अबव 25 हो जाए, तो यहाँ पे विक्स आपका इंडिकेट करता है कि ऑप्शंस का प्रीमियम का वैल्यू है बहुत ज़्यादा हाई है, यानी उसमें बहुत ज़्यादा टाइम वैल्यू आ गया। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ option selling प्रेफर करना चाहते हैं। लेकिन ये आपका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। आप चाहो तो लो विक्स में भी मार्केट के सेंटीमेंट को देख सकते हैं। मार्केट अगर आपका रेंज बाउंड है तो लो विक्स में भी यहाँ पे आप चाहो तो ऑप्शंस में सेलिंग कर सकते हो, उसके जरिए भी आप आसानी से प्रॉफिट बना सकते हो। जब आपका मिड विक्स रहे तो यहाँ पे भी मार्केट के सेंटीमेंट को देखना, डायरेक्शन को देखना, और उसके बाद आप चाहो तो यहाँ पे भी option selling कर सकते हो। यानी option selling के लिए कोई एक पर्टिकुलर टाइम नहीं है, लेकिन जब हाई विक्स रहता है तो वहाँ पर हमें एक एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलता है। बाकी आप लो विक्स और मिड विक्स में भी option selling के जरिए प्रॉफिट बना सकते हो। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और इन दो पॉइंट के जरिए हम मार्केट के कंडीशन को समझने की कोशिश करते हैं और जो हम आपको बताए थे कि रेगुलर इनकम हम कैसे जनरेट कर सकते हैं उसके ऊपर डिटेल से बात करते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आते हैं और देख सकते हैं ये जो चार्ट है ये आपका निफ्टी का आवरली चार्ट। यहाँ पे आप चाहो तो कोई भी टाइम फ्रेम का चार्ट यूज कर सकते हो। अगर आप इसके बेसिस पे इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए यहाँ पे आपको 15 मिनट का टाइम फ्रेम वाला चार्ट यूज करना होगा। बाकी अगर आप एक्सपायरी टू एक्सपायरी ट्रेड करते हो तो यहाँ पे आप आवरली चार्ट यूज कर सकते हो और चाहो तो यहाँ पे आप अब डेली चार्ट भी यूज कर सकते हो। तो उसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, बस यहाँ पे आपको मार्केट का डायरेक्शन फाइंड करना है। उसके लिए डिफरेंट तरीका है, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, मार्केट के डायरेक्शन को फाइंड करने की कोशिश करेंगे। अब मार्केट का डायरेक्शन क्या है, सबसे पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या कुछ हुआ, यहाँ पे एक हाई बना, फिर उससे नीचे यहाँ पे एक हाई बना, फिर उससे नीचे यहाँ पे एक हाई बना है, यानी ये आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन करते हुए जा रहा है। देख सकते हैं ये आपका कैसा पैटर्न बना रहा है, ये आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है और ये अच्छे खासे टाइम से लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। उसके बाद नीचे में अगर हम देखें तो यहाँ पे लो बनाया, फिर उससे नीचे यहाँ पे लो बनाया, फिर उससे नीचे यहाँ पे लो, फिर इससे नीचे यहाँ पे लो, फिर इससे नीचे आपका यहाँ पे लो, फिर यहाँ पे लो, यानी साथ ही साथ ही आपका लोअर लो पैटर्न का भी फॉर्मेशन करते जा रहा है। यानी यहाँ पे आपका लोअर हाई और लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। और ये कब होता है? जब मार्केट का ट्रेंड आपका कैसा हो, डाउन ट्रेंड हो। अगर आप यहाँ पे हाईएस्ट पॉइंट को मिला और एरो इस तरफ डालते हैं और लोएस्ट पॉइंट को मिला के एरो डालो तो एरो किस तरफ जा रहा है, एरो आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है। मतलब मार्केट का सेंटिमेंट कैसा है, मार्केट का सेंटिमेंट निगेटिव है। और अभी आप किसी से भी पूछो, चाहे मार्केट का एक्सपर्ट हो या फिर मार्केट में वो नया आया हो, सारे लोग बताएंगे कि मार्केट का सेंटिमेंट अभी कैसा है। आपका मई के मंथ में, यानी आपको 13 टू 14 मई के करीब मार्केट का सेंटिमेंट जबरदस्त निगेटिव साइड की तरफ बना हुआ है। तो यहाँ पे हमने मार्केट के सेंटिमेंट को देख लिया। मार्केट का सेंटिमेंट क्या है, मार्केट का सेंटिमेंट आपका निगेटिव साइड की तरफ है, यानी मार्केट के डायरेक्शन को हमने फाइंड कर लिया। जो पहला पॉइंट था वो हमने क्लियर कर लिया, मार्केट का डायरेक्शन आपका निगेटिव साइड की तरफ है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे हमें क्या करना था, यहाँ पे हमें विक्स को चेक करना था, विक्स का वैल्यू क्या है। तो उसके लिए यहाँ पे हम विक्स के चार्ट पे आते हैं, देख सकते हैं ये आपका क्या है, ये आपका इंडिया विक्स का चार्ट है। और विक्स अभी आपका कहाँ पे है, 23.50 के करीब है, यानी विक्स आपका बहुत ज़्यादा हाई है। तो विक्स हाई है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे OPTION SELLING करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। तो यहाँ पे हम जो भी स्ट्रेटजी फॉर्म करेंगे वो क्या होगा, हमारा SELLING STRATEGY होगा। तो यहाँ पे हमें दो पॉइंट क्लियर हो गया। पहला पॉइंट हमें बता रहा है कि मार्केट का डायरेक्शन निगेटिव साइड की तरफ है। दूसरा पॉइंट विक्स यहाँ पे हाई है, तो यहाँ पे हम कौन सा फॉर्म करेंगे, यहाँ पे हम OPTION SELLING STRATEGY आपको फॉर्म करता हुआ दिखेगा। तो दो पॉइंट एकदम क्लियर हो गया। अब इसके बेसिस पे हम यहाँ पे OPTION SELLING STRATEGY form करते वापस से हम निफ्टी के ही चार्ट पे आना चाहेंगे और यहाँ पे हम OPTION SELLING STRATEGY बनाना चाहेंगे। अब देखिए, अब यहाँ पे सबसे पहले हम अपना निगेटिव सोचते हैं, यानी मार्केट मेरे अगेंस्ट कब जाएगा और मेरे अगेंस्ट जाएगा तो क्या कुछ होगा। क्योंकि अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हो या फिर ट्रेडिंग करते हो तो आपको प्रॉफिट के बारे में नहीं सोचना। सबसे पहले आपको क्या सोचना है कि लॉस, लॉस को हम कैसे कम कर सकते हैं, लॉस को हम कैसे मिनिमाइज कर सकते हैं। ये मार्केट का साइकोलॉजी भी होता है। सारे लोग किस पे फोकस करते हैं, प्रॉफिट के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन जो प्रो ट्रेडर होते हैं वो देखते हैं कि मेरा लॉस कितना है। सबसे पहले लॉस कैपेसिटी को देख लेते हैं कि हम इतना लॉस कवर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, लॉस को हमें कम करना है। तो लॉस कब हो सकता है, जब मार्केट अपना डायरेक्शन चेंज करके अपसाइड की तरफ जाएगा तभी हमें लॉस होगा। और अपसाइड की तरफ जाएगा कब, यहाँ पे क्या कुछ पैटर्न फॉर्म कर रहा है, यहाँ पे देखिए आपका पैटर्न फॉर्म हो रहा है लोअर हाई और लोअर लो। तो सबसे पहले यहाँ से मुझे क्लियर कट इंडिकेशन मिल जाएगा। जब ये क्या करेगा, सबसे पहले लोअर लो पैटर्न को ब्रेक करेगा, यानी लोअर लो पैटर्न फॉर्म करना बंद कर देगा, तब यहाँ पे मुझे थोड़ा बहुत हिंट हो जाएगा कि मार्केट अब यहाँ पे आइदर रेंज बाउंड जाएगा या फिर मार्केट अपसाइड मूव जा सकता है। और अपसाइड मूव कब जाएगा? जब ये लोअर हाई पैटर्न को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, यानी इससे पहले जो हाई बना है उस हाई को ब्रेक करके अगर मार्केट ऊपर निकलेगा तब यहाँ पे क्या होगा, मार्केट का सेंटिमेंट हम थोड़ा सा पॉजिटिव साइड की तरफ देखता हुआ देख सकते हैं। और उसके बाद हमें अपने जो कॉल से उसमें मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा, फिर हमने जो सेल किया उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस करना पड़ेगा। तो यही चीज़ है। तो यहाँ पे हमें मार्केट का डायरेक्शन क्लियर समझ में आ जाएगा जब ये इस पार्टिकुलर लाइन को ब्रेक करेगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ पे हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। देख सकते हैं ये हाई है, इसके बेसिस पे यहाँ पे हमने ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी है। यानी जब ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकलेगा तब यहाँ पे हमें ज़्यादा सोचना है, अदरवाइज ज़्यादा यहाँ पे हमें सोचना नहीं है, हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। ठीक है, तो हमने डायरेक्शन कर लिया, सेल साइड की तरफ जाना, लेकिन स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कैसे करेंगे उसके लिए जो हाईएस्ट पॉइंट है वो देखेंगे, ये आपका लगभग 16,050 के करीब है। तो यहाँ से हम थोड़ा सा ऊपर जाते हैं और 16,100 करीब जाना चाहेंगे, और उसके नीचे भी आपका क्या है 16,000 एक क्रूशियल आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है, जिसको आसानी से ब्रेक करता हुआ निफ्टी अभी नहीं दिख रहा। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करेंगे जो कि हमारा 16,000 है, और जो हायर लो पैटर्न बन रहा उसका हाईएस्ट पॉइंट फाइंड करेंगे, यानी जो भी हाई बना उसका फाइंड करेंगे। तो ये दो चीज़ मेरा यहाँ पे फाइंड हो गया, और ये दो से थोड़ा सा ऊपर हम क्या करेंगे, उस स्ट्राइक प्राइस का option सेल करेंगे, यानी यहाँ पे हम 16,100 का कॉल option सेल करेंगे। यहाँ पे हम कॉल option क्यों सेल कर रहे हैं, क्योंकि मार्केट का डायरेक्शन अगर नीचे साइड की तरफ है तो अगर हमें सेलिंग करना है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कॉल option ही सेल करेंगे, एक ही option हमारे पास बचता है। अगर मार्केट का डायरेक्शन ऊपर साइड की तरफ है, अगर यहाँ पे हमें option selling ही करना है तो यहाँ पे हम क्या सेल करेंगे, आप पुट option से यहाँ पे आप सेल कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपको option selling करना, मार्केट डायरेक्शन ऊपर है पुट option सेल कीजिए, नीचे रहे तो कॉल option सेल कीजिए। यहाँ पे हम कॉल option सेल करेंगे और स्ट्राइक प्राइस का भी सिलेक्शन हो गया। तो यहाँ पे हम option चेन पे चलते हैं और देखते हैं कि इसका प्रीमियम कितना है और इसको सेल करने में पैसा कितना लगेगा और हम पैसे को कैसे कम कर सकते हैं, कैसे कम पैसे में हम ऑप्शंस को सेल कर सकते हैं, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। फिर भी यहाँ पे आपको बताऊंगा कि जो option selling हम करेंगे कम पैसे में कैसे कर सकते हैं और ये हमारा रेगुलर इनकम कैसे जनरेट करके देगा। तो चलिए यहाँ पे अब हम option चेन पे आना चाहेंगे। तो यहाँ पे अब हम option चेन पे आ गए। अब कौन सा हम स्ट्राइक प्राइस का कॉल option सेल कर रहे हैं, 16,100 का ये जो कॉल option है इसको हम क्या कर रहे हैं, इसको हम यहाँ पे सेल करेंगे। इसका प्रीमियम कितना, इसका प्रीमियम आपका फिफ्टी रुपीज़ करीब है, यानी अगर मेरा कॉल सही हुआ तो यहाँ पे मुझे कितना मिलेगा, फिफ्टी पॉइंट्स का मुझे प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। किसके बेसिस पे, वीकली बेसिस पे।
स्ट्राइक प्राइस कितना, 19 मई का स्ट्राइक प्राइस है, यानी 19 मई तक आपको यहाँ पे पचास रुपये का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख सकता है। इवन उससे पहले भी मिल सकता है, लेकिन हाईएस्ट पॉइंट हम यहाँ पे 19 मई लेके चलते हैं। और वीकली बेसिस पे अगर हम 50 पॉइंट छोड़ दीजिए, 25 पॉइंट भी निकालें OPTION SELLING करके, ओवरऑल मंथली बेसिस पे मुझे कितना मिलेगा, 100 पॉइंट्स मुझे मंथली बेसिस पे मिल जाएगा। और 100 पॉइंट्स अगर आप मंथली बेसिस पे निकाल रहे हैं तो बहुत ज़्यादा रिटर्न हो जाता है। अगर आप मंथली बेसिस पे यहाँ पे दो परसेंट भी निकाल रहे हैं, दो परसेंट भी बहुत ज़्यादा हो जाता है, दो परसेंट भी निकाल रहे हैं तो भी सालाना आपको कितना परसेंट मिलेगा, सालाना आपको लगभग 28% का रिटर्न यहाँ पे आपको मिलता हुआ दिखेगा। और एनुअली 28% का रिटर्न आपको कहाँ मिलता है, कहीं नहीं मिलता। अगर आप क्रेडिट कार्ड भी इस्तेमाल करते हो वहाँ पे भी इंटरेस्ट आपको कितना लगता है, मैक्सिमम 20 से 24% लगता है, जबकि उससे ज़्यादा इंटरेस्ट आप यहाँ पे कमा रहे हैं। और सालाना अगर आप 28% का इंटरेस्ट कमा रहे हैं या फिर इनकम जनरेट कर रहे हो तो आपको इसका कंपाउंडिंग अगर आप करोगे तो हर एक लगभग दो से ढाई साल में आपका जो कैपिटल है वो आपको डबल होता हुआ दिख जाएगा। और यही कंटिन्यू अगर आप तीन चार साल तक कर लोगे तो फिर आप एक अच्छा खासा कैपिटल जनरेट कर सकते हो। जितना आप जॉब से जनरेट कर रहे हो लगभग उसका हाथ आधा या फिर उसी के बराबर आप कैपिटल यहाँ पे लगभग चार पाँच साल में ईजिली जनरेट कर सकते हो। और ये आपका एक रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम हो जाएगा और ये आपका एक सेकेंड सोर्स ऑफ इनकम हो जाएगा। अगर आप इसको एनुअल बेसिस पे देखो, मंथली बेसिस पे देखोगे तो उतना बड़ा कैपिटल नहीं होगा, लेकिन अगर आप इसको एनुअल बेसिस पे देखो तो ये आपको एक अच्छा खासा कैपिटल दिखेगा जिसका इस्तेमाल आप एक बड़े पर्पस के लिए कर सकते हो। इस तरीके से आपको एक रेगुलर इनकम और फिक्स इनकम जनरेट करके देगा। तो यहाँ पे हमने इस कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हमने सेल किया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, अगर आप इसके कॉल ऑप्शंस को सेल करोगे तो लगभग आपको यहाँ पे कैपिटल चाहिए होगा वन लाख। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब हमें कैपिटल को डिक्रीज करना है, तो उसके लिए क्या उपाय है, हम दूर के स्ट्राइक प्राइस वाला जिसका option प्रीमियम आपका दस रुपये करीब हो या फिर उससे नीचे, उसको हम बाई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दस रुपये के आसपास किसका है, दस रुपये के आसपास है आपका सिक्सटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी का, यानी सिक्सटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी का यहाँ पे हम कॉल ऑप्शंस भी बाई कर लेंगे। यानी यहाँ पे हमारा जो कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो एक लाख से घट के कितना हो जाएगा, लगभग आपका थर्टी के, यानी थर्टी थाउजेंड के करीब यहाँ पे आप हमारा कैपिटल रिक्वायरमेंट हो जाएगा। जो काम आप एक लाख में कर सकते हो वो काम आप यहाँ पे तीस हज़ार में कर सकते हैं, लेकिन प्रॉफिट जो पहले मुझे पचास पॉइंट का मिल रहा था वो प्रॉफिट अब घट के मुझे कितना मिलेगा, चालीस पॉइंट मिलेगा, क्योंकि मेरा मार्जिन कम हुआ है और मार्जिन कम करने के कारण हमने यहाँ पे दस पॉइंट का कुर्बानी दिया और उसके कारण से मेरा मार्जिन एक लाख से घट के आपका तीस हज़ार हो गया। यानी आप यहाँ पे तीस हज़ार में OPTION SELLING कर सकते हो, OPTION SELLING strategy बना सकते हो और यहाँ पे आप आसानी से चालीस पॉइंट आप इजीली निकाल सकते हो अगर सारा कुछ आपके फेवर में गया तो। आपके अगेंस्ट में भी गया तो ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा कॉल ऑप्शंस बाई करने के साथ साथ हमारा यहाँ पे थोड़ा बहुत हेज भी हो जाता है। तो चलिए अब हम इसको वापस से चार्ट पे चल के इसको देखते हैं और समझते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने क्या किया, सिक्सटीन थाउजेंड वन हंड्रेड के कॉल ऑप्शंस को सेल किया, उसके साथ साथ सिक्सटीन थाउजेंड फोर फिफ्टी के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हमने बाई किया, ठीक है।
अब यहाँ पे हमें क्या कुछ रिएक्ट करना होगा। मार्केट नीचे जा रहा, मार्केट अगर नीचे गया तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कितना भी नीचे जाए हमें कोई टेंशन नहीं लेना, हमें अल्टीमेटली यहाँ पे 40 पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाएगा एक हफ्ते में। लेकिन अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट गया तो हम क्या करेंगे? मैंने सबसे पहले बोला था कि हम अगेंस्ट सोचेंगे, यानी नुकसान हुआ तो हम क्या करेंगे। तो सबसे पहले मार्केट आपके लोअर लो पैटर्न को फॉलो नहीं करेगा, वहीं पे हमें सतर्क हो जाना। उसके बाद जैसे ही ये रेजिस्टेंस लेवल 16,000 के लेवल को ब्रेक करेगा तो हमारा क्या होगा, सेफ्टी बटन ऑन हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे हम इससे थोड़ा सा ऊपर 16,200 या नहीं तो चाहो तो आप 16,300, दोनों में से किसी का भी आप कॉल ऑप्शंस यहाँ पे क्या कर सकते हो, बाई कर सकते हो for the purpose of safety. ये नहीं यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ, जैसे ही 16,000 का लेवल ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकले, ठीक है, यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमने 16,100 के कॉल ऑप्शंस को सेल किया जो कि मेरा मेन कॉल है। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे हम 16,200 या फिर 16,300, दोनों में जो भी आपको सुटेबल लग रहा है उसका कॉल ऑप्शन यहाँ पे आप बाई कर लीजिए, ठीक है। कब बाई करना, 16,000 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकला तो। उसके बाद अगर ये जो लोअर हाई है उसको ब्रेक करके भी ऊपर निकल गया, यानी इसके बाद भी मुझे कितना मिलेगा, 100 पॉइंट का यहाँ मुझे मार्जिन मिलेगा, यानी 100 पॉइंट और ऊपर निकलेगा तो मुझे नुकसान होगा प्लस प्रीमियम, यानी मुझे यहाँ पे नुकसान कब होगा एक्सपायरी बेसिस पे बात करें तो 16,150 के बाद, ठीक है, क्योंकि 16,100 कॉल option है और 50 का प्रीमियम है, यानी मुझे नुकसान होगा 16,150 के बाद, ठीक है। अगर मार्केट यहाँ पे आपका ये जो लोअर हाई है इसको ब्रेक करके ऊपर निकले, लोअर हाई हमारा कितना है, लगभग 16,050 के करीब या 25 पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है। अगर इसको ब्रेक करके ऊपर निकले और क्लोजिंग इसके ऊपर दिया, यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्लोजिंग बेसिस पे बात करेंगे। अगर क्लोजिंग इसके ऊपर दिया यानी तो कैंडल में स्ट्रेंथ इसके ऊपर दिख रहा, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमने कॉल option सेल किया वो क्या होगा, वो मेरा नुकसान में जाएगा और नुकसान में यहाँ पे हम क्या करेंगे, एग्जिट करेंगे। यहाँ पे अगर हमसे गलती हुआ है तो गलती को हम बहुत जल्दी एक्सेप्ट करेंगे और उसको मॉडिफाई करने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा इंतजार नहीं करेंगे। हमें जैसे लगा कि मार्केट मेरे अगेंस्ट जा रहा है, यहाँ पे मुझे अच्छा खासा मार्जिन मिल रहा था, मार्केट अभी आपका 15,767 करीब है, यानी यहाँ से लगभग मेरा 300 पॉइंट का मार्जिन अभी मिल रहा है। 300 पॉइंट ऊपर जाएगा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोड़ा बहुत एक्टिव होंगे और उसके बाद जैसे ही क्या करेगा, इसको ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमने कॉल option सेल किया इसको यहाँ पे हम हटा देंगे। अब क्या हुआ, स्टोरी को समझने की कोशिश, 16,000 का लेवल ब्रेक करके मार्केट ऊपर निकला तो एक्स्ट्रा हम एडिशनल क्या किया, 16,200 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर लिया, ठीक है। जैसे ही 16,050 या फिर 75 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, सोलह एक सौ का कॉल option जो कि हमने क्या किया था, सेल किया था, अब इसको हटा देंगे। नुकसान हो कुछ भी हो इसको हटा देंगे क्योंकि मेरा कॉल गलत हो रहा है और मार्केट मेरे अगेंस्ट आया लगभग 300-400 पॉइंट, यानी जो हमने सोचा था वो मेरा गलत हुआ, गलती को एक्सेप्ट करेंगे। यहाँ पे जो भी लॉस हो रहा लॉस के साथ हम इसको एग्जिट करेंगे। उसके साथ साथ एक और क्या करेंगे, इसको हटाने के साथ साथ यहाँ पे हम इससे थोड़ा सा नीचे या फिर थोड़ा सा ऊपर, सबसे पहले हम सोलह दो सौ के कॉल ऑप्शंस को क्या किए थे, बाई किए थे। उसके बाद इससे थोड़ा सा ऊपर सोलह दो सौ पचास या नहीं तो सोलह तीन सौ, इस दोनों में से कोई एक कॉल ऑप्शंस आपको एडिशनल बाई करना है, क्योंकि हमें लॉस को रिकवर भी करना, हमारे मार्केट मेरे अगेंस्ट में गया है और मार्केट अगर लोअर हाई को ब्रेक किया तो उसके बाद ये अपसाइड मोमेंटम दिखाई दिखाएगा। ऐसा हो नहीं सकता कि भाई वहाँ से फिर वापस लौट जाए, कभी-कभी हो सकता है, तो उस सिचुएशन में आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है, लेकिन मैक्सिमम टाइम्स में अगर ब्रेकआउट देता है तो उसके बाद मार्केट आपका अपसाइड मूव दिखाता है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो गया, हमारे पास सोलह चार सौ पचास का एक कॉल option बाय है, सोलह दो सौ का कॉल option बाय है और उसके साथ साथ सोलह तीन सौ का कॉल option यहाँ पे मेरा क्या हो गया, बाय हो गया। यानी अब हम कॉल सेल करने की जगह कॉल ऑप्शंस बाय कर लिए। अगर मार्केट जहाँ पे हमने सारा कुछ एग्जिट किया वहाँ से अगर ये 50 पॉइंट या 100 पॉइंट भी अपसाइड मूव दिखा दिया तो मेरा जो भी लॉस हुआ है वो लॉस क्या हो जाएगा, वो लॉस आसानी से रिकवर होगा। और जैसे मेरा लॉस रिकवर होगा हम यहाँ पे एग्जिट कर लेंगे। ये सब के पीछे मेरा मेन मकसद क्या है, लॉस को रिकवर करना। लॉस रिकवर होगा हम एग्जिट कर लेंगे। यानी मेरे पास प्लान ए तो है ही, उसके साथ साथ प्लान ए बी सी भी तैयार है, यानी उसके साथ दो तीन प्लान और यहाँ पे हमने तैयार करके रखा। और यही चीज़ आपको तैयार करना अगर आप मार्केट में लॉन्ग टर्म के लिए बने रहना चाहते हैं तो। तो मार्केट में लॉन्ग टर्म बने रहना तो ये सब आपको सीखना पड़ेगा, ये सब आपको करना पड़ेगा। यहाँ पे थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेशंस लग रहा होगा कि मैंने बहुत कुछ एक्स्ट्रा बता दिया, बहुत कुछ एक्स्ट्रा नहीं बताया। मैंने सिंपल आपको सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप बताया कि ये होगा तो क्या करेंगे, ये होगा तो क्या करेंगे, ये होगा तो क्या करेंगे। यानी मुझे वर्स्ट के लिए तैयार रहना है और होप फॉर द बेस्ट. यानी आपने सुना होगा कि मार्केट में अगर आपको लंबे समय तक बने रहना तो prepare for the worst and hope for the best. यानी अच्छा हुआ तो ठीक है, अगर खराब हुआ तो उसके लिए हम पहले से तैयार हैं। तो इस तरीके से आप मार्केट में रेगुलर इनकम जनरेट कर सकती हैं और मार्केट अगर आपके अगेंस्ट भी गया तो आप सबके लिए तैयार हो। उम्मीद करते हैं कि आपको यहाँ पे एक सारा कुछ क्लियर हो गया होगा और आप यहाँ पे समझ गए हो कैसे आप ऑप्शंस राइटिंग करके एक रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हो और ये लगभग आपका ये सिक्योर इनकम है जो कि आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा कमाई करके दे सकता है। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।